Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. आज मैं आपके लिए फिर से एक rakhi special video लेके आई हूँ, जिसमें कि हम भाई और भाभी के लिए राखी बनाना इस वीडियो में सीखेंगे। और ये जो Pair wali rakhi होती है वही मैं इस वीडियो में आपको बनाना बताऊंगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करिएगा इनमें से सबसे बेस्ट राखी आपको कौन सी लगी है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं अभी बहुत सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं, फेस्टिवल सीज़न स्टार्ट हो चुका है, जैसे कि जन्माष्टमी, गणेश चतुर्थी, दुर्गा पूजा, नवरात्रि और दिवाली। तो अब फेस्टिवल स्टार्ट हो चुके हैं, उससे रिलेटेड मैंने कई वीडियो बनाए हैं अपने चैनल पर, जिसकी पिक्चर अभी आपके सामने शो हो रही हैं। इन वीडियो के लिंक्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, और वीडियो के बीच बीच में भी मैं आपको इनके लिंक दे दूँगी और वीडियो के एंड में भी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आज हम जो ये राखी है कैसे बनाएंगे। फर्स्ट राखी को बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए ट्रांसपेरेंट शीट। अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट शीट नहीं है, थिक वाली ट्रांसपेरेंट शीट चाहिए, अगर आपके पास वो नहीं है तो कोई भी कलरफुल शीट आप ले सकते हैं, क्योंकि हम इसे कपड़े से कवर करेंगे तो ज़रूरी नहीं है आप ट्रांसपेरेंट शीट ही लें, कोई भी शीट ले सकते हैं और उसको हम कपड़े से कवर कर देंगे। और इसका साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं और जो कपड़े का कलर है वो भी आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर ये मैरून कलर यूज़ किया है कपड़े में, क्योंकि मुझे इस पर गोल्डन कलर से भाई लिखना है। और मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर लिया है, ये फैब्रिक का गोल्डन कलर है जो कि निकलेगा नहीं, फैब्रिक कलर है। बस इस पे मैं यहाँ पर भाई लिखूँगी। राखी का कलर कॉम्बिनेशन है वो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गोल्डन और मैरून कलर के कॉम्बिनेशन में राखी बना रही हूँ। तो ये कंप्लीट होने के बाद हम इसको ड्राई होने के लिए रख देंगे। तब तक जो हम भाभी के लिए राखी बनाएंगे उसकी प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये दो स्टेप मैंने ली हैं और इसको मैं इस तरीके से आगे और पीछे से दोनों स्टेप्स को चिपका दूंगी, जिससे कि जब वो राखी इधर उधर घूमती है तो दोनों साइड आपको जो भाभी लिखा हुआ वो दिखेगा, एक साइड ब्लैंक नहीं रहेगा, दोनों साइड रहेगा। और मैंने यहाँ पर बीच में रिंग का यूज़ किया है। अगर आप इस टाइप का कोई भी रिंग आपके पास नहीं है तो आप डायरेक्ट इसको भी ऐसे चिपका सकते हैं। तो चलिए अब जो भाई वाली राखी है उसको कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर बैक में मैंने यहाँ पर ये डोरी लगा दी है और डोरी को कवर करने के लिए मैंने पीछे कपड़ा लगाया है और साइड में थोड़ा एक्स्ट्रा अच्छा लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर मोती का यूज़ किया है। मैंने यहाँ पर एक एक वाइट मोती लिया और बीच में गोल्डन, और मेरे पास ये पीच कलर के फ्लावर थे तो मैं इनको यहाँ पर यूज़ कर ले रही हूँ। साइड साइड में मैंने यहाँ पर एक एक फ्लावर लगा दिया है, जिससे कि जो भाई वाली राखी उसका लुक काफ़ी अच्छा आ गया है। और बैक में उसको सपोर्ट देने के लिए मैंने यहाँ पर सेम उसी कलर के कपड़े का यूज़ किया है और मैंने उसको उसमें चिपका दिया अच्छे से। और आप चाहें तो इस राखी को सुई धागे की हेल्प से बना सकते हैं अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है। तो चलिए आप भाभी वाली राखी रेडी कर लेते हैं। भाभी वाली राखी में मैं फिर अगेन यहाँ पर भाभी लिखूँगी गोल्डन कलर से और मैं दोनों साइड लिखूँगी और लिखने के बाद थोड़ी देर के लिए मैं पाँच मिनट के लिए इसको ड्राई होने के लिए रख दूँगी। तो राखी अभी हमारी ड्राई हो चुकी है। अब हम बाकी का प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये फ्लावर लिए हैं सेम जो मैंने भाई की राखी में लगाए थे और उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ मोती ले रही हूँ। उसी ते, उसी से मैं पाँच या छः मोती लूँगी, उसको मैं इसमें लगाकर और एक जो लटकन टाइप का होता है वो रेडी कर लूँगी। तो हमारी ये देखिए एक लटकन रेडी हो चुकी है और बस इसको हम इसमें अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद ऊपर की साइड भी मैं इसमें एक फ्लावर लगा दूँगी, जिससे कि ऊपर का लुक भी काफ़ी अच्छा आएगा। और फिर नीचे मैं अगेन इसमें एक और लटकन बना लूँगी सेम इसी तरीके से। तो राखी को हाथ में पहनने के लिए ऊपर मैंने यहाँ पर ये रेड कलर की वूल का यूज़ किया है जिससे कि हम इसको हाथ में बांध पाएँ। आप चाहें तो इसको ऐसे भी हाथ में बांध सकते हैं और आप चाहें तो इसको बैंगल में भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बैंगल का यूज़ करूँगी। तो ये दोनों लटकन हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम यहाँ पर बैंगल का यूज़ करेंगे। मेरे पास दो टाइप की बैंगल है मेटल की। आप गोल्डन कलर भी ले सकते हैं और रेड कलर भी। मैंने यहाँ पर रेड कलर की बैंगल का यूज़ किया है। तो फर्स्ट जो राखी है भाई भाभी की हमारी यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। तो चलिए आइए अब हम सेकंड वाली राखी को रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरा एक नेक पीस था जो टूट गया था, तो मैं वहाँ पर मैं ये जो सर्कल वाले मोती हैं उसी का यूज़ कर रही हूँ उसके। और ये मेरे पास एक पुरानी राखी पड़ी थी, उसमें ये सिल्वर कलर का ओम बना हुआ था, उसी को हम लेंगे यहाँ पर राखी बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर एक सर्कल शेप में कट कर लिया है एक शीट को, जो मैंने ट्रांसपेरेंट शीट ली है, जो सभी राखियों में मैंने यूज़ किया है। उस पर मैंने एक कपड़े से कवर कर दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक डोरी लगा दी है। डोरी में मैंने वाइट रंग की वूल का यूज़ किया है और बैक सपोर्ट में मैंने फिर से अगेन कपड़ा लगा के जो बेस है वो रेडी कर लिया है। यहाँ पर मैं ये येलो कलर का जो वुडन का सर्कल है उसका यूज़ कर रही हूँ। और मेरी जो नेक पीस था उसमें इस मल्टी कलर के मोती थे, तो उनमें से मैंने दो टाइप के मोती को सिलेक्ट किया है, यानी कि येलो और मजंटा कलर के, क्योंकि जो नीचे का जो लटकन है उसको भी मैं इसी कलर का बनाऊंगी, येलो और मजंटा कलर में। तो मैं दो ही कलर इसमें यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो मल्टी कलर में भी इस राखी को बना सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कलर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ मैं एक गोल्डन कलर की चेन का यूज़ कर रही हूँ। ये मेरी एक बैंगल से निकल गई थी, तो साइड से हम इससे कवर कर देंगे। और फिर मैंने यहाँ पर ये बी अल्फ़ाबेट का यूज़ किया है, यानी कि भाई, ये मेरे पास एक बी अल्फ़ाबेट था गोल्डन कलर का, वही मैं इसमें यूज़ कर। उसके बाद साइड की डोरी को अच्छा सा लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर सेम मोती का यूज़ किया है। उसी में से सेम मैंने येलो कलर के और मजंटा कलर के मोती लिए हैं, उसको मैं यहाँ पर दोनों साइड डोरी के साइड में लगा दूँगी।
तो भाई की जो ब्यूटीफुल सी राखी है वो हमारी रेडी हो चुकी है। तो चलिए आप जो भाभी वाली राखी है उसको हम यहाँ पर रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर ये येलो और पिंक कलर के जो फ्लैट वाले सर्कल शेप में जो मोती है उसका यूज़ किया है। तो इसमें ऊपर की साइड होल था। अगर आपके पास इस टाइप के मोती नहीं है तो कार्डबोर्ड या किसी भी प्लास्टिक शीट से आप इस टाइप से सर्कल बना सकते हैं और बीच में उसमें होल कर दीजिए तो सेम लुक आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर मैंने तीन लटकन बनाई हैं, एक मरजंटा कलर की, एक येलो कलर की और अगेन एक येलो कलर की। तो अगर आप चाहें तो मल्टी कलर के मोती भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने राखी में किया था, येलो और magenta, yellow magenta multi colour के कॉम्बिनेशन भी बना सकते हैं। और जो ऊपर का लुक है उसको कंप्लीट करने के लिए मैंने यहाँ पर दो जो बिग साइज़ वाले मोती होते हैं वाइट रंग के, उसका यूज़ किया है। तो जो ऊपर का जो लुक है थोड़ा सा अच्छा देने के लिए और उसको हाइड करने के लिए जो मैंने नॉट बनाई है, तो मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर की जो बेल है उसका यूज़ किया है। और इसमें थोड़ा सा टच देने के लिए मैंने येलो वाले मोती में पिंक कलर यूज़ किया है और जो पिंक मोती हैं उनमें गोल्डन कलर यूज़ किया है। और बस ऊपर हम एक बैंगल लगा देंगे अगर आप चाहें तो। अगर आप बैंगल नहीं लगाना चाहते तो इस तरीके से भी आप इसको हाथ में बांध सकते हैं। तो देखिए कितने ब्यूटीफुल तरीके से दूसरी वाली राखी भी हमारी रेडी हो चुकी है, पेयर वाली। तो चलिए आइए हम नेक्स्ट वाली राखी को बना लेते हैं। इसको बनाना बहुत ही ईजी और सिंपल है। यहाँ पर मैंने कलावा का यूज़ किया, यानी कि मौली, और जो पूजा में यूज़ करते हैं ये वही कलावा है। और इसको मैंने यहाँ पर इस तरीके से एक राउंड राउंड घुमा के इस तरीके से कट कर लिया है, जैसे कि हम पॉम पॉम बनाते हैं उसी तरीके से। और उसके बाद मैंने इस तरीके से इसको फैला के यहाँ पर एक शेप देने की कोशिश करी है राखी की। तो इसके लिए भी अगेन मैंने यहाँ पर सर्कल शेप की ट्रांसपेरेंट शीट का यूज़ किया है। और ये जो कलावा है थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे, तो मैंने अगेन सेम उसी तरीके का बना लिया है और डबल करके यहाँ पर इसमें लगा दिया है। आप इस प्रोसेस को एक बार में ही कंप्लीट कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा अच्छा सा और फिनिश वाला लुक चाहिए था, तो मैंने इसको थोड़ा डबल यूज़ कर लिया है। और बस इसको हम कट करके सर्कल शेप दे देंगे और अच्छी सी फिनिशिंग ले आएंगे, तब तक कटिंग करेंगे इसकी हम। और साइड साइड में ग्लू गन से अच्छे से इसको स्टिक कर लेंगे, यानी कि चिपका लेंगे। अब बैक में मैंने यहाँ पर डोरी लगा दी है सेम जैसे मैंने बाकी राखियों में लगाई है। और यहाँ पर मेरे पास एक पुरानी राखी पड़ी थी ओम की शेप की, उसमें से मैंने ये ओम निकाल लिया है। ये सिल्वर कलर का ओम है जो मैंने ऊपर लगा दिया है और बस बैक में कपड़ा लगा के कवर कर दिया है। और साइड में थोड़ा अच्छा लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर वाइट रंग के और येलो कलर के मोती का यूज़ किया है, क्योंकि वाइट और येलो का कॉम्बिनेशन इसमें काफ़ी अच्छा लगेगा। तो बस ये राखी भी हमारी बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से रेडी हो चुकी है।
बस एंड में मैं आपसे एक रिक्वेस्ट यही करूँगी, अगर आप मेरा ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा है। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो की notifications आपको सबसे पहले मिल पाएँ। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.